दोस्तों facebook की तरफ से एक बड़ा अपडेट किया गया है। आप चाहें तो आप अपने Facebook प्रोफाइल से भी अब पैसा कमा सकते हैं। जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हैं, यह एक Facebook प्रोफाइल है और इसका पेज दूसरा है। जैसे कि इस पर मैं क्लिक करता हूं तो आप यहां पे देख पाएंगे इसका पेज दूसरा है जो हमने क्रिएट किया है, आप यहां पे देख पाएंगे। लेकिन अब Facebook प्रोफाइल को भी मोनेटाइज करके और आप Facebook प्रोफाइल से पैसा कमा सकते हैं। जैसे Facebook पेज पे लोग वीडियो या फिर रील्स अपलोड करके पैसा कमाते हैं, वैसे आप भी अपने Facebook Account को page में convert करके और पैसा कमा सकते हैं। इसी के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए video करते हैं स्टार्ट। स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलना चाहूँगा, video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना कभी ना भूलें, ताकि ऐसे ऐसे video आपको मिले सबसे पहले। दोस्तों Facebook अकाउंट मोनेटाइज करने के लिए सिंपली अपने फ़ोन में Facebook अकाउंट ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे कुछ इस तरह का। यहाँ पे अगर मैं Facebook पेज के बारे में बताऊं तो सिंपली आप यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं और पेजेस पे क्लिक करते हैं। पेजेस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे कि यह एक पेज है, ठीक है। इस पे क्लिक करते हैं तो यह एक पेज है और इसमें आप देख पाएंगे कि फॉलोअर्स इसमें एक सौ तिरपन अभी है, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ बैक। बैक करने के बाद अब ये Facebook प्रोफाइल है, आप यहाँ पे देख पाएंगे यह Facebook अकाउंट है। कुछ इस तरह का दिखने को मिलता होगा अगर आप भी अपने फ़ोन में ओपन करते होंगे तो। सिंपली आपको अपना प्रोफाइल ओपन कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, अपना लोगो पे जो भी आप इमेज लगाए होंगे सिंपली इमेज पे क्लिक करना है। इमेज पे क्लिक करेंगे, आपका फुल डिटेल्स यहाँ पे मिल जाता होगा। जो भी आप फिल किए होंगे सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता होगा। यहाँ पे भी आप देख पाएंगे कि मेरा जो प्रोफाइल का फॉलोअर्स है वो है दो सौ चालीस, कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा आपके अकाउंट में भी, ठीक है। इसको अगर मैं नीचे करता हूँ, थोड़ा सा नीचे करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मेरा जो फ्रेंड है वो है अड़तालीस सौ सत्तर। यहाँ पे आप देख पाएंगे अड़तालीस सौ सत्तर ये फ्रेंड है। अब नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे हम हमने जो भी इस अकाउंट में पोस्ट किया है सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा। जब जब हमने जो इमेज वीडियो जो भी हमने पोस्ट किया है सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। यह एक Facebook अकाउंट है और इसे पेज में convert करने के लिए, इस अकाउंट से पैसा कमाने के लिए सिंपली आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखने को मिलेगा आपको थ्री डॉट। जैसे कि मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ, इसको बैक करेंगे। जब भी आप अपना Facebook अकाउंट ओपन करेंगे तो सिंपली अपने Facebook प्रोफाइल पे क्लिक करना है। इमेज पे जो भी आपका लोगो होगा उस पर क्लिक करेंगे। फिर आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। एडिट प्रोफाइल के सामने ही आपको देखने को मिलेगा थ्री डॉट। सिंपली आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे देखने को मिलेगा टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड, आपको इस तरह का देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे सिंपली टर्न ऑन पे क्लिक कर देंगे। इसके बारे में कुछ यहाँ पे बताया गया है, अगर आप रीड करना चाहें तो रीड कर सकते हैं, नहीं तो सिंपली आपको यहाँ पे टर्न ऑन पे क्लिक कर देना है। टर्न ऑन पे क्लिक करेंगे और टर्न ऑन पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाएंगे कुछ सेटिंग करने के लिए बोला जा रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ तीनों कंप्लीट है, नीचे से तीनों कंप्लीट है और ऊपर यहाँ पे दो अभी पेंडिंग है। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं add details about yourself और क्रिएट न्यू कंटेंट। जैसे कि सिंपली मैं नीचे वाले पे क्लिक करता हूँ, add details about yourself, इस पे क्लिक करने के बाद अपने बारे में कुछ यहाँ पे पूछा जाएगा, तो जो भी आप यहाँ से फिल करना चाहते हैं वो आप यहाँ से फिल कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं और सेव कर सकते हैं। इसको मैं कर देता हूँ बैक। बैक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे ये भी यहाँ कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। इसके बाद फिर से आपको क्रिएट न्यू कंटेंट पे क्लिक करके और यहाँ पे आपको एक पोस्ट करना है। सिंपली मैं इस पे क्लिक कर चुका हूँ और यहाँ से मैं एक इमेज ही सिलेक्ट कर लेते हैं अभी फ़िलहाल के लिए। जैसे कि मैं यहाँ से एक इमेज ले लेता हूँ कोई सा भी और एक पोस्ट कर देता हूँ। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद और यहाँ से मैं इस इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिंपली इमेज पे क्लिक करेंगे, अगर आप कुछ लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, टाइप कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं कर देता हूँ नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद सिंपली आपको शेयर ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जो इमेज सिलेक्ट किए थे वो हो गया हमारे प्रोफाइल पे पोस्ट और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि सारे यहाँ पे ग्रीन मार्क लग चुके हैं, पाँच के पाँच है, यहाँ पे पाँचों में ग्रीन मार्क लग चुका है। अब इसे कर देते हैं बैक। बैक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद और आपको कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। अब आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मेरा जो अकाउंट का फॉलोअर्स हो गया वो हो गया पाँच हज़ार एक सौ फॉलोअर्स हो चुका है और मैं जिसे फॉलो कर रहा हूँ वो है छप्पन। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फॉलोइंग छप्पन है और फॉलोअर्स यहाँ पे पाँच हज़ार एक सौ हो चुका है, फाइव पॉइंट वन के, ठीक है। अब मेरा जो Facebook Account था वो हो चुका है पेज में कन्वर्ट, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से। इसको अगर बैक करता हूँ, बैक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे पेज की तरह ही ये ओपन होगा। इसको अगर हम रिफ्रेश करते हैं, रिफ्रेश करने के बाद भी इसे अगर प्रोफाइल पे क्लिक करके और अपना प्रोफाइल ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख पाएँ कुछ इस तरह का ही ओपन हो रहा है और मेरा जो फॉलोअर्स है, मेरा जो फॉलोइंग है वो यहाँ पे कुछ इस तरह से शो हो रहा है। और अगर आप इस पेज को फिर से अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं, जैसे पहले था वैसे करना चाहते हैं, तो फिर से आपको दोबारा से यहाँ थ्री डॉट पे ही क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करके और आप यहाँ पे देख पाएंगे कि टर्न प्रोफेशनल मोड ऑफ का ऑप्शन मिला है। सिंपली आपको यहाँ से ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद दोबारा से आपका अकाउंट जैसे था वैसा ही हो जाएगा। और अब मैं आपको पेज भी दिखाना चाहूँगा, सिंपली इस पर क्लिक करके, और जो हमारा पेज पहले का क्रिएट किया गया था वो अलग ही है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं पेज का फॉलोअर्स एक सौ तिरपन है और मेरा जो अकाउंट का फॉलोअर्स हो गया वो हो गया पाँच हज़ार एक सौ। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यह एक पेज है, ठीक है, इसका फॉलोअर्स अभी वही है और मेरा जो अकाउंट था वो पेज में कन्वर्ट हो चुका है। अब इस अकाउंट पे जो भी हम पोस्ट करेंगे उससे हम पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे नीचे रील का ऑप्शन मिल गया और यहाँ पे लाइव का भी ऑप्शन मिल चुका है। हम चाहें तो लाइव भी आ सकते हैं या फिर रील बना करके इस पे अपलोड कर सकते हैं, उससे पैसा कमा सकते हैं। अब इसे मोनेटाइज कैसे करना है, इसके लिए सिंपली आपको डैशबोर्ड पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे सी डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। सी डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे सबसे ऊपर ही आपका फॉलोअर्स मिल जाएगा कितना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पाँच हज़ार एक सौ दस फॉलोअर्स है। और मोनेटाइज करने के लिए नीचे आएंगे और यहाँ पे आपको मोनेटाइजेशन का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है, या फिर इसके ऊपर भी आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेक्स्ट स्टेप। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिल रहा है। सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है, क्योंकि यहाँ पे भी आपको बताया जा रहा है कि अर्न मनी विथ स्टार्ट। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सिंपली गेट स्टार्टेड पे क्लिक करें या फिर मोनेटाइजेशन पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे मोनेटाइजेशन पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ऊपर ही आपको स्टार्ट्स का ऑप्शन मिल रहा है, इसके सामने ही आपको सेटअप का ऑप्शन मिल रहा है। सिंपली आपको सेटअप ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और अगर आप पेज पे एड दिखाना चाहते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अगर इसको ऑन करना चाहते हैं, इसके लिए आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन दिया गया है, उसको अगर आप पूरा कर लेते हैं तो आप अपने पेज पे वीडियो अपलोड करें या फिर कुछ भी अपलोड करें, उस पे एड दिखाया जाएगा और उस एड के द्वारा आपको इनकम होगा। उसके लिए आपको छः लाख व्यूज और दस हज़ार फॉलोअर्स आपके पेज पे होना चाहिए, मतलब आपके प्रोफाइल पे होना चाहिए जो आपने प्रोफाइल से पेज पे कन्वर्ट किया है। और अगर आपके प्रोफाइल पे दस हज़ार फॉलोअर्स नहीं है तब तक के लिए आप सिंपली यहाँ पे स्टार्स ऑप्शन के सामने ही सेटअप का ऑप्शन है, सिंपली आपको सेटअप ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे सेटअप ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको नीचे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, सिंपली यहाँ गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ स्टेप फिल करना पड़ेगा। उसके बाद आप अपने प्रोफाइल से पैसा कमा सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं one two three four five six, six step दिया गया है। अगर आप सिक्स स्टेप कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आप अपने प्रोफाइल से पैसा कमा सकते हैं। लेकिन ये जान लेते हैं कि इसमें पैसा आएगा कहाँ से। दोस्तों जैसे YouTube में सुपर थैंक्स होता है वैसा ही यहाँ पे facebook में स्टार दिया गया है। जो भी आपका कंटेंट देखेगा, मतलब अपने पेज पे कुछ भी कंटेंट डालते हैं और वो किसी को पसंद आता है, वहाँ पे स्टार देता है, तो वो पैसा आपके प्रोफाइल में मतलब आपके वॉलेट में ऐड हो जाएगा और अगले महीने आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा अगर आप यहाँ से फुल स्टेप कर लेते हैं उसके बाद। चलिए इस video में इतना ही। अगर आपको इस सिक्स स्टेप के बारे में भी वीडियो चाहिए आप कमेंट में बता सकते हैं, इसके बारे में भी मैं एक वीडियो बनाकर अपलोड करूंगा, उससे आपको हेल्प मिल जाएगा। तब तक के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना कभी ना भूलें, ताकि ऐसे ऐसे वीडियो आप तक पहुंचता रहे टाइम पे और हमें भी कुछ हेल्प मिल पाए।